सो हेलो फ्रेंड स्वागत आप सभी का उत्तर प्रदेश के मुखे समाचार में आए जानते हैं फटा फट से 25 महत्पुर बड़ी खबरे खास अपडेट है पीम मोदी ने कई सारे ऐलान कर दी हैं सियम योगी के ऐलान के बाद गरीबों में खुस खबरी है गरीबों को फायदा मिलेगा आए दोस्तो जानते हैं तमाम बड़ी खबरें बस 10 मिनट में चलिए सुरू करते हैं दोस्तो यूबी केबिनेट में अब हर जिले में होगा परेटन अधकारी और परेटन सुविदा केंद्र योगी सरकान ने लिया है बड़ा फैसला प्रदेश में परेटन विखास हो परेटकों की सुविदा और उनके बहतर सुचनाओं को देने के लिए अब हर जिले में एक जिला परेटन अथकारी की तैनाती होगी हर जिले में परेटन विभाग का एक कारियाले होगा परेटन सुविदा वा सुचना केंद्र होंगे ताकि परिटकों और सुर्धालों को किसी भी तरह की जानकारी के लिए यहां वहां भटकना ना पड़े कैबनेट में बड़ा एलान हुआ है दोस्वाई पर राम मंदिर का निर्मार कारे पड़ गया धीमा सेकडों मजदूरों ने छोड़ दिया काम आक बता दे अब वापस नहीं आ रहे है यह लोग राम मंदिर निर्मार समिती के अध्यक्ष ने कहा कि लार्सन एंड ट्रूबो को स्रमिकों की संख्या बढ़ाने के निर्देश दिये गए है अगर दोसों से धाई सो और समिक नहीं जोड़े गए तो दिसंबर तक काम पूरा करना मुस्किल होगा क्योंकि राम मंदिर का निर्मार कारे धीमा हो गया है सेकडों मजदूरों ने काम छोड़ा है तो यूपी में लब जिहाद पर अब उम्र कैद होगा बिल पास हो गया है दोसी पर जुर्माना भी बढ़ाय गया है कोई भी वेक्तिक कर सकेगा सिकायत जीया दोस्तों यूपी में लब जिहाद के दोसी को अब उम्र कैद की सजा होगी साथ ही एक लाख रुपए का जुर्माना भरना पड़ेगा राजी विधान सबा में मंगलवार को लब जिहाद विरोधी बिल पास हो गया है जय योगी सरकान ने बिल पास करवा दिया है और धर परिवंतन के लिए विदेशों से होने वाले फंडिंग रोकने के ले सजा को सक्त भी किया है सामुहिक धन परिवर्तन पर 14 साल की सजा होगी आप यहाँ पर बाकी डिटेल देख सकते हैं नाबालिक SCHT मैला के साथ लब जिहाद पर 2-10 साल तक की सजा है 25 सजा जुर्माना है और अब 5-14 साल तक की जेल होगी और 1,00,000 रुपए जुर्माना लगेगा अब कोई भी व्यक्ति धर्मानतर के मामलों में F.I.R. दर्च करा सकता है पहले पीडी तो माता पिता या भाई बहन की मौजूद की जरूरी थी लब जिहाद के मामलों की सुनवाई सेसन कोर्ट से नीचे का कोर्ट नहीं करेगा लब जिहाद के मामले में सरकारी वकीर को मौका दिये बिना जमाना त्याज का पविचार नहीं किया जाएगा सभी अपराद गैर जमानती होंगे तो दिल्ली में जंतर मंतर पर प्रतरसन करेंगे यूपी के पेंसनर बुद्धवार को धरने पर बैठेंगे आपको दादे नियूंदब पेंसनर बढ़ुतरी की मांग की गई है जिहां बुद्धवार को पेंसनर बरहुत्री की मांग को लेकर 31 जुलाई दिल्ली के जंतर मंतर पर धरना दिये हैं EPS 95 राष्टी संगर समिती के प्रांतिय अध्यक्ष ओम संकरतिवारी ने पेंसनरों को संगठन होने और धरने को सफल बनाने की अपील की है तो लखनों में 20 कोचिंग सेंटर सील कर दिये गए दिल्ली में बेस्मेंट हास्ते के बाद LDA के कारवाई हुई है विद्या पीट लक्ष कोचिंग पर भी ताला लगा है दिली में बेस्मेंट हास्ते के बाद लखनों में मंगलवार को 20 कोचिंग सेंटर को LDA ने सील कर दिया इनमें विद्या पीट, लक्ष कोचिंग और इस्टार लाइबरेरी सामिल है ये सभी कोचिंग सेंटर बेस्मेंट में चलाए जा रहे थे दैनिक भासकर से भी बादचीत में LDA ने अधिकारियों से जानकारी दी कुल 107 बेस्मेंट की चेकिंग की गई, इसमें 20 को सिल किया गया है तो आनंदी बेन पटेल बनी रह सकती है राज जिपाल 29 जुलाई को 5 साल हो चुके है पूरे, 3 महीने का मिल सकता है विस्तार दोबारा मौका मिला है या उत्तर प्रदेश की दाजनीती में तिहास में पहली बार हुआ है सुत्रों की माने तो अगले 3 महीने के लिए आनंदी बेन पटेल को सेवा बिस्तार दिया जा सकता है तो अब गोवा में होगी सराब बंदी भादपा विधायक ने विधान सबा में उठाई मांग जीहां भारती जन्ता पार्टी के मायम विधायक प्रमेंद स्टेट ने मंगलवार को गोवा में सराब बंदी की मांग की तो उपी में 90,000 गावों की सितंबर तक घृरोणी तैयार की जा चुकी है मुक्मति योग्यात इतनात ये निर्देश पर राज़्यस्त परिसत भकी हुई घरोणी तैयार करनाने के लिए मंगलवार चे ड्रोन से सर्ब्वे स्ुरू कर दिया है राजसो परिसत के अध्यक्ष डॉक्टर रजनीस दूबे ने मंगलवार को सर्वे आफ इंडिया के दिकारियों के साथ ये बैठा की है तो वाट्सप लेकर आया है एक नया फीचर गजब का फीचर है वाट्सप में आये इस नया फीचर की जानकारी डबलुए बीटा इंफो ने एक्स पर पोस्ट करके दी है एक साथ डिलीट होंगे और मूब हो जाएंगे इस टीकर आप याप देख तकते हैं इसका स्क्रीन सौट सेयर किया गया है अब याप याप सेलेक्ट कर सकते हैं उतने श्टीकर को डिलीट भी कर सकते हैं भेज भी सकते हैं यानि काफी अच्छा अपडेट है तो दोस्तो अगस्त में तीन सो रुपए तक सस्ता मिलेगा LPG सिलेंडर अगले आठ महीने तक के लिए बड़ी खुसकपरी है जे दोस्तो आज से अगस्त महीने की सुरुआ थो चुकी है और इस महीने में एक बार फिर से कई करोण लोगों को सामाने ग्रहकों के मुकाबले सस्ता LPG मिलेगा अहम पात यह है कि अगले आठ महीनों तक ग्रहकों को या तोहवा मिलता रहेगा विस्तार से आपको बताते है क्या कि रहेगा 300 रुपई का फायदा मिलेगा अगर आप उजला योजना के लाभारती हैं तो कें सरकार 300 रुपई की सब्सेडि देती है और इसके तैद लाभारतियों को सामाने ग्रहकों की मुकाबले 300 रुपए तक सस्ता गैसलेंडर अगले आठ महीने तक मिलेगा वही उजला लाभारतियों को 300 रुपए की छूट के बाद 503 रुपए में ही गैसलेंडर मिल जाएगा मद्यपर्देश सरकार का भी बड़ा एलान है इसके बाद योगी सरकार भी बड़ा एलान कर सकती है लाडली बहनों को 400 रुपए में गैसलेंडर मिलेगा रसोई गैसलेंडर घरेलू गैसलेंडर महच 400 रुपए में मद्यपर्देश सरकार दे रही है जी हाँ दोस्तो मर्द परदेश की लाडली बहनों के लिए एक और बड़ी खुसकबरी है सीयम मोहन यादों ने रक्षा बंदन से पहले लाडली बहनों के लिए एक और बड़ा ऐलान किया है मंगलवार को इन्होंने कैबिनेट बैठेक में इसका निर्ण लिया है और आंगनवारी कार करताओ को लेकर भी बड़ा फैसला लिया गया है कोई विलाकर अब आपको साढ़े चार सुर्पे में गैस सिलेंडर मिलेगा और बाकी के जो पैसा है वो सरकार देगी तो वारार्सी बरेली समेथ आठ ट्रेने दो दिनों के लिए निरस्ट की गई है यहाँ पर आप पूरी लिष्ट देख लीजे सेडूल देख लीजे मंगलवार को बरेली जंक्सन से गुजनने वाली 15.06 सकती नगर त्रिवेडी एक्स्प्रेस बन रही है लिष्ट फ्री रासन लेने वारे ऐसे कार धारकों पर सिकंजा कसने वाला है जो फर्जी तरीके से आयकर दाता और पांचेकर से अधिक जोट वाले किसान और मृत्कों की नाम पर रासन ले रहे हैं दोस्तों फरजी तरीके से आयकर दाता पांच एकर से अधिक जोत वाले किसान और मृत्कों की नाम पर रासन लेने वालों पर सिकंजा कसा जाएगा ऐसे रासन का धारकों की सूची भी तैयार हो रही है जाज में SDM, EO और BDO लगाए गए है वही विभा की ओर से जाज सुरू कर दी गई है सूची में चिन्हित आपात्रों का सत्यापन बंकी ब्लॉक के धकावली ग्राम पंचैस से किया गया है वही पर सभी जिलों में ऐसे ही नियम लागू हुए है अगर आप भी इंकम टैक्स वगेरा देते हैं या पांच एकर से ज़्यादा जमीन है रासन लेते हैं वसूली हो सकती है एक्सन हो सकता है आप पर नियम जारी हुआ है तो समविदा सिक्षकों के लिए बड़ी खुसकबरी है 57,700 रुपे हो गया बेसिक सेलरी यूपी के इस यूनिबरसिटी ने लिया है बड़ा फैसला दीन दयाल उपाध्याओ गोरगपुर विस्मिद्याले परसासन ने समविदा सिक्षकों के लिए बड़ी रहत दी है तीन साल पहले के फैसले को पलटते हुए उनका बेसिक सेलरी नियमित सिक्षकों की तरह निर्धादित करने का निर्णय लिया है दीन दयाल उपाध्याओ गोरगपुर विस्मिद्याले परसासन ने समविदा सिक्षकों की बड़ी रहत दी है आप उनको 57,700 रुपे तक की सेलरी मिलेगी दोस्तों बुद्द्वार को यूपी के कई जिलों में मुस्तला धार बारिस होई और उमस भरी गर्मी से लोगों को रहत जरूर मिली है लेकिन लखनों वालों के लिए बारिस आफ़त बन गई क्योंकि घरों में पानी घुज गया लखनों में तो पानी सड़कों पर बहने लगा इसके चलते जन जीवन पुरी तरह से अस्त व्यस्त हुआ है भीसन बारिस होई है और साथ यापको दादे विधान सबा के आसपास के स्तिती तो बेहत खराब रही यहां सत्र चलने के वज़ा से तमाम वियाईपी गाडियां फसी रही तो पूजा खेडकर की आईस की नौकरी खत्म हो गई यूपेस्टी ने लिया फरजी दस्तावेजों पर सक्त फैसला पर सिच्छू आईस पूजा खेडकर को यूपेस्टी ने नौकरी से हटा दिया है फिलालवा प्रोबेशनर पर रहेंगी लेकिन अस्थाई न्यूक्ती से पहले ही उन्हें बाहर कर दिया गया है पूजा खेडकर फरजी दस्तावेजों का आरोप इन पर लगा था कासी विस्तनात को दान किये गए हीरे का मुकुट कीमस 47 लाक रुपए है 2294 हीरे जड़े है बीच में भगवान स्यू की खूब सूरत मोर्ती भी पनी है जी हाँ कासी विस्तनात को दान में मिला है हीरे का मुकुट वह वारारसी में 45 बिल्डिंग के 14 बेस्मेंट सील कर दिये गए हैं बेस्मेंट के 13 कोचिंग सेंटर पर जड़ा है ताला और नीस को बंद करने का नोटिस मिला है अगर आपके मकान में भी बेस्मेंट है तो नियम को जा लिजेगा क्योंकि जब से तीन बच्चों की मौत हुई है बेस्मेंट में फसकर तब से सरकार एक्सन में आ गई है वारारसी की बिल्डिंग में अंडर ग्राउंड फ्लोर यानी बेस्मेंट में संचाली कोचिंग पर नगर निगम ने एक्सन लिया है तो नितिन गटकरी ने इंसूरेंस प्रीमियम से जियस्टी हटाने की मांग की है वितमंत्री नेर्वला सीतर अमन को लेटर लिखा है अभी इसमें 18% जियस्टी लगता है लेकिन गटकरी ने इंसूरेंस प्रीमियम से जियस्टी हटाने की मांग वितमंत्री से की है तो इसमें थोड़ी राहत मिल सकती है वही दोस्तों इस भी सोना एक बार फिर से महेंगा हो गया 684 रुपए बढ़कर 79,364 का हो गया और चांदी सीधे 1715 रुपए चड़ गई यानि कीमत इसका बढ़ गया 83,065 रुपए एक बार फिर से पहुँच गया है केरेट के हिसाब से आप यहाँ पे गोल्ड की कीमत देख सकते है फिलाल IBJA की रिपोर्ट के नुसार 10 ग्राम 24 करेट का सोना 684 रुपए महेंगा हो गया और 79,364 का मिले का बाकी आप 24 करेट, 22 करेट और 18 करेट का रेट देख सकते है तो लकनों में नौकरी के लिए डिप्टी सीम का घर घेर गया स्वास विभाग के समविदा कर्मी बोले जबर्दस्ती हटा रहे, सीमो मनमानी पर उतारू है लकनों में समविदा करमचारियों पर डिप्टी सीम बचेज पाठक के आवास का घेराओ किया एनेचम करमचारियों का कहना है कि आदेश के बाद भी सीमों इस्तर पर सेवा विस्तार नहीं दिया जा रहा अब मजबूर होकर डिप्टी सीम से गुहार लगानी पड़ रही है सो दोस्तों ये आज के कुछ मुख्य समाचार थे कुछ जानकारी थी उत्तर प्रदेश के और अन्य राज्यों के मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा सब्सक्राइब करिएगा लेटेश न्यूज के लिए फिलाखिल दोस्तों इतना ही धन्यवाद